असलाम लेकुम स्टुडेंट्स वल्कम तो माई यूट्यूब चैनल वर्ल्डव एजूकेशन और आज हम वर्ल्डव एजूकेशन की इस वीडियो के इस वीडियो के मॉड्यूल नंबर 181-200 तक क्लियर करेंगे इन्शाला ताला और स्टुडेंट्स इसके लावा आपसे रि स्टुडेंट्स वीडियो के इसके लावा स्टुडेंट्स जो है मैंने चैनल पर अप्लोड कर दी है तो लिंक उसका डिस्क्रिप्शन में मौझूद होगा तो आपने जाकर लाजमी सुननी है वह बहुत ज्यादा इंपॉर्टन्ट है सारे के सारे में से क्यूद्स अप्लोड करने की कोशिश करता हूं आपको अप्लोड करने के लिए आपको फाइदा हो सके तो चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ सबसे पहले तो यह वही जो है ला और वगारा वगारा की बात करा जो कि आप 180 तक पढ़के आ चुकी है पेटेंट ला शोट फों में तब क्याबल होता है जब आपने किसी का भी आइडिया जो है वो चोरी कर लिया और उस आइडिया पर चोरी करने के बाद आपने वर्किंग शुरू कर दी तो आप पे पेटेंट लाज होगा हो अप्लिकेबल हो जाएगा तो 20 एर कर लिए यह गरांटीट होता है तो यह आपने पढ़ लेना है as a short question यह आ सकता है कोपी राइट आप सब को पता है जिस तरह for example अगर हम YouTube की बात करें या किसी भी websites की बात करें तो आपने मेरी जो वीडियो है अपने चैनल पर upload कर लिया है तो अब आपको copyright claim दे सकता हूं है कि आपने मेरा material जो है वो without my permission अपने चैनल पर upload कर दिया है तो इस ताना का material होता है यह copyright claim होता है और इसे हम copyright कहते हैं तो इस पर बाहर के countries में सजाएं भी होती है लेकिन यहां पर unfortunately कोई भी सजा नहीं होती इसके लाबाब डेटाबेस इसका मतलब यह है कि डेटाबेस जो होता है इसका आप प्रोटेक्ट कर सकते हैं अपने कोपी राइट पर maximum जो इसका duration होता है वो 15 साल का होता है डिजाइन राइट की बात करें तो वही है कि अगर आपने एक डिजाइन बनाया है तो डिजाइन बनाने के आप कके ट्रेइड माट की बात की बात करो तो ट्रेड मार्क क्या होता है आप subko बता है यह एक logo होता है जिसना मेरे अपने चैनल का लोगो है वर्ल्ड औफ एजुकेशन अगर आपने मेरा लोगो यह दे है without my permission उठा लिया है चोरी कर लिया है या अपने चैनल पर अप्लोड कर दिया तो फिर भी मैं आपको जो है वो जो कोपिरेट क्लेम है या इसके लाव मैं आपको जो है वो दे सकता हूँ कि आपका चैनल या आपकी वेबसाइट को डिस्ट्राइक करवा सकता हूँ उस मुतलका इदारे से जहां पर आप अपनी चैनल या आप अपना वेबसाइट को रन कर रहे हैं इसी के साथ सब्सक्राइब आपको सामने या आप पर शो हो रहा है ठीक है मैं यह हाईलेट भी कर यह साय टेबल आपने पढ़ लेना है ओके आगे चलते हैं नेक्स्ट मॉड्यूल में तो अब सीएस के क्या-क्या इंपक्ट पड़ते हैं सुसाइटी पर तो सबसे पहले कंप्यूटर सेक्यूरिटी आलसो नौन है साइबर सेक्यूरिटी बहुत ज्यादा इंपॉर्टन हम एक आपके पास confidently है ठीक है जी उसके लवाब आपके पास integrity है availability है और authentications है confidently क्या होता है अगर आप एक ही authorized user है जो आप यूज करने अपना data तो आप जो है वो confidently अपना data इस्टेमाल कर सकते हैं integrity का मतलब होता है कि एक only authorized user should be know to modify the data when needed यहनी कि अगर आपको अपने data की जुरूरत तरफ राइटर को बता है कि मैंने अपना data किस तरह से modify करना है availability का मतलब यह होगा कि आपका data कितना available है या कहां कहां पर आपका data available होगा या आपको महां पर data available भी है जहां पर आपको जरूरत है इसके साथ authentication का मतलब यह है कि आप बिल्कुल authentic होते हैं अपने communication में यह आपको पता है कि सारा data या सारा material मेरा है तो अब यहाँ पर कोई भी claim मुझे नहीं कर सकता इसके लावा computer security क्यों ज़्यादा important है तो आप सबको पता है आपका जो data होता है वो बहुत ज़्यादा important होता है जिसकी वज़े से आपकी computer security बहुत important है computer security को किस तरह से जो है वो detect किया जाता है first of all तो hack कर लिया जाता है इसके लावा आप password लगाके रखें यहाँ पर दो माइनी हो सकता है computer security के एक मतलब इसका यह हो सकता है कि आपकी security में कोई unauthorized person ना आजए दूसरा यह हो सकता है कि unauthorized person आपके computer में virus को detect ना गर दे तो यह सारी information इसके अंदर लिखी हुई है वही है जो मैंने आपको बता दिया है उसके आगे देखें firewall के होता है firewall एक security consensus होता है hardware का और software का यह आपके computer में virus आने से detect करता है यह इस तरह समझ लिए आप firewall को याद रखने के लिए कि यह एक तरह की wall है दिवार है जो कि आपको यह unauthorized person को आपके घर के अंदर घर आपका computer है तो unauthorized person आपके घर के अंदर यहा आपको और as a mcqs आपसे पुछा जा सकता है कि defined firewall तो यह आपने जो है यहां तक मैंने highlight किया और पूरा paragraph है इसको जहां तक आप में समझना है और इसके बाद आपने इसको याद करके अपनी wording में लिख लेना है next module की बात करें तो C8 के privacy क्या होती है तो privacy का भी आपको सब को पता है कि individual right to own the data generated by his or her life and activities यानि कि मेरा data अलग होगा आपका data अलग होगा अब definitely अब आपको privacy चाहिए मुझे भी privacy चाहिए जो कि मैं अपनी बात जो है किसी भी उस authorized person के साथ share करना जाते हो तो मैं नहीं चाहता कि मेरे या उस बंदे के दिरमान जिसे मैं अपनी बात share कर र अब कर सकते हैं डेटा आता कहां कहां से है Facebook है Twitter है जो social sites टेलीफोन है आपका email है इसके लावा cameras है personal software बगएर बगएर तो यह सारी information आमने खुद से पढ़ लेनी है personal information इसको आप सकिप कर सकते हैं EPIC stand for as a mcq आप से पूछा जाता है कि EPIC stand for electronic privacy information center और PI stand for privacy international ठीक है यह मैंने द अब सोचल इशूस क्या है आई टी के सबसे बहुत से बहुत कर लेना है अब क्या होता है information technology के अदर आप बात करते हैं कि आपका डेटा एक जगह से दूसरी जगह पर किस तरह से जो है वह communicate कर सकता है जा सकता है ट्रैवल कर सकता है विदिना नैनो मैक्रो सेकिंड तो सबसे फैमिली यूनिट है अल्वेज बीन इंपोर्टन यानि कि अगर फॉशल बात करें अपनी फैमिली तो यह बहुत दा इंपोर्टन है कि आपके जो स्ट्रेंट्स है बेट्वीन एस एंड जिससे आप बात करें उस ग्रूप के साथ तो टूटे ना इसके लावा जो बड़े-बड़े इस्लामिक स्कोलर्स आ जाते हैं कोई प्रोफेसर आ जाते हैं या कुछ भी तो वह बात करना जाते हैं अपनी फैसबुक पे ट्विटर अकाउंट्स पे और डिफेम करते हैं पीपल को तो इस तरह का मतलब इसके बड़े-बड़े लोग होते हैं उनको ज कर रहे हैं यहां पर आपके देंटिटी को चोरी कर रहे हैं और आपके अडेंटिटी से आगे जो है वह कोई भी काम करवा सकते हैं साइबर बलिंग क्या होता है इसका मतलब होता है कि डिफॉर्मेशन ओफ पब्लिक फिगर्स दा इंटरेंट एंड केमिटर आलसो हैव मेड डिफ़ा तु पिपल ठीजर अपिप्ल परिफेक परिफेक्ट स्ट्रेंज और अगशां गज़ा है इसी के सास्थ अगर आप परस्नलि नहीं को लोगों पहुंचाना जाते हैं जो जंको आप जानते हैं तो वह आपके लिए वह फायदा वंद होता है गेविंग type का अगर आप audition करना जाते हैं तो आप कर सकते हैं तो इसको आप और वो skip कर सकते हैं health और fitness के बारे में मैं आपको आपने पीछे पड़ लिए कि CS का क्या impact होता है health पे आप doctor से concerned कर सकते हैं online payment कर सकते हैं education आप घर बेठे हासिल कर सकते हैं तो वर्क किस तरह करता है content filtering work by matching strings of characters as a mcu आप से पूछा जा सकता है content filtering होता है यह किस तरह से work करता है यह strings के through work करता है जो कि characters के होते हैं when the strings match the content is not allowed through अगर तो आपका string match कर गया तो यह आपका content को यह allow नहीं करेगा जा कि आप अपना content किसी को आगे भी भेज़ सकें email spam का मतलब क्या होता है spam का मतलब है error अगर तो आपकी email में error आ गया कोई major issues आ गया तब भी आपको जो है वह as a citizen spam consider किया जाता है यानि कि आप लिखा हुआ an email spam continue to become a major issue government around the world have put specific regulations in place to protect their citizens from spam यानि कि गौवर्मेंट के तरफ से यह बहुत ज़्यदा कोशिश होती है कि आपको जो है वो spam यानि एरर से बचाया जा सके important laws है तो यह आपने खुछ से एक दवा रिड़वट कर ले नहीं है यह सारे याद करते वाले हैं इसमें आपको बताने वाला पहुंचाया जाएं जिस तरह अगर आप मेंसे कोई भी आपके चोटे बेहन वाई या कोई भी आगर आपके वह कार्टून देखते हैं तो आपको नीचे लिखा वा रहा होता है यूट्यूब के यूट्यूब चिल्ट्रेंस के लिए इन्होंने अलग से बनाया होता है चा इसके लाबा जो अलग सक्कूर्ण गर्नॉट करें हैं तो इस तरह से इसको हम ऐसे आल्लाइन है फ्राड की इसके अग्जैंपर अगार रेती तो यह आपके इन्हें इसके च्वे चल्लीट कि पशस्यॅग तो इस तो इस तरह पार है है इस तमाम तर चीज़ें आपके MCQs के point of view से मॉडिल नमबर 187 तक्रीबन आपका 40% पेपर जो होता है वो आपका आता है 187 से लेके 234 तक तो आपने यही बात याद रखनी है है कि अगर आपको यहां से कुछ समझ ना है तो मुझे से आप कमेंड के रिप्लाइब करके मैं आपका concept लेकर नहीं कोशिश करूँगा MS Word आपको पता होता क्या है MS Word का मतलब होता है कि एक ऐसी application जिसके थूरू आप क्या कर सकते हैं अपने documents को create कर सकते हैं ना सिर्फ आपने documents को create कर सकते हैं बलकि आप अपने documents को बना सकते हैं सवार सकते हैं changing कर सकते हैं editing कर सकते हैं वगारा वगारा तो इस तरह का interface होता है जो आपको यहां पर तस्वीर में भी शो हो रहा है इस तरह इंटरफेस होता है आपकी MS Word की home screen का तो यहां पर मुख्लित तरह की चीज़े होती है MS Word documents वगारा वगारा recent documents हैं तो यह तो यह तो यह तो आप आगे जाकर पढ़ेंगे जो है वो बोल्ड कर सकते हैं ठीक है तो आपको बोल्ड किस तरह किया जाता है कि आपको इसके लिए एक shortcut की भी होती है डबल underline करना जाते हैं तो आप उसके साथ ही underline के साथ बटन बना होता है वहां पर जाके underline कर सकते हैं इसके लाव आपको बता रहा है कि आपको क्लिप वोट है और यह जो आपको राइट साइट पर लेफ्ट साइट बटन होता है ठीक है तो यह as a mcqs point of view से आपने चीज़ों को याद रख रहा है यहां से आपके चीज़ें ज्यादा पूछी आदि यहां पर च्छोटे-च्छोटे इसे के साथ साथ जो आपना हिडर फाइल होती है और एक अंडो फाइल होती है जिससे आप करते हैं तो अगर आप आप और आप मॉस्ट टॉप ऑफ यहां रिवाव गश्यों कि जहानगा रहा हु जो बेसिक चीज़े वो मैं आपको यहां पर बताता और सिखाता जा रहा उसके लावा home ribbon कैसा होता है यह देखें यहां पर इसको जूम करूं तो यह आपके पास जो उपर वाला सारा content आ रहा तो जहांपर आपनी राइटिंग को चेंज कर सकते हैं राइटिंग को बड़ा कर सकते हैं बोल्ड कर सकते हैं अटैलिक में लिख सकते हैं इसके लावा बगारा बगारा यह नहीं कर रहा है अगर आप दरम्यान में content content जो हो लिखना जाते हैं तो यह तमाम तर चीजें आपके पास जो हैं यह home button होता है इसके लावा students आपको एक और information MS Word की आरे होती है अगर आपको नहीं पता चल रहा तो आपने वहां से जाकर देख लेना है ठीक है उसके आगे 190 की बात करें तो clipboard की बात कर रहा है clipboard में basic काम यह होता है कि अगर आपने अपना कोई भी content जो है वो copy किया है अगर आपने control plus c दभाया है अब आपने जो आप copy करते हैं तो आपका कोश्य नहीं होता है कि आपका copy करके content गया कहां पर तो वह basically आपका content जो होता है किसी भी अगर आपने लफस को select किया हुआ है जिसे आपने copy किया तो आपका clipboard में save हो जाता है अगर आप picture को copy करते हैं वो भी clipboard में save हो जाती है और फिर बाद में जाकर आप उसे paste कर देते हैं ठीक है तो यह आपका सारा काम होता है क्लिप बॉर्ड का cut and paste की भी बात कर रहा है और इसकी short example जो shortcut keys होती है वह आप से mcqs के बारे में पूछी जाती है तो control plus c होती है short की copy की control plus v होती है आपके पास paste की और control प्लस x की होती है आपके पास cut की यह तीनों आपने कीज को याद रखना है और यह आपको यहां कहीं बताई भी होंगी तो एक दवार इसको खुछ से next module पर 191 ms font group font group का मतलब क्यों होता है अब आप यहां पर अपनी राइटिंग को फॉंट को change कर सकते है font style change कर सकते है font को अबने बढ़ा करना है तो आप उसे select करेंगे change कर लेंगे अगर आपने छोटा करना है तो आप उसे select करेंगे और छोटा कर लेंगे italics में करना है यह आपके पास एक बॉल्ड है एक अड़लाइन अगर यह चेंज करना है बड़ा करना है और बड़ा करना है तो फॉन्ट ग्रूप से करते हैं यह एंफॉमिशन यहां पर क्या हो प्रिक्टिकल की फोर्म में बता दिया थीक है तो इसको भी आपने देख लेना है 192 पर बात करें तो MS Word Paragraph Group 1 तो देखें यह paragraph पर होता है अब यहाँ पर क्या होता है जो highlight बटन है यहाँ पर देखें तो इसका मतलब है कि आपका जो content होगा जो आप paragraph लिखना जाते हैं वो आप बिल्कुल अपने दर्मियान में करके लिखेंगे अगर आप बिल्कुल line के लिखना जाते हैं तो आप चोथा वाला बटन जो है उसको क्लिक करके अपना paragraph लिख सकते हैं तो इसी के बारे में आपको इसने सब कुछ यहाँ पर बताया हुआ है कि आप bullets लगा सकते हैं bullets का मतलब होता है कि यहाँ पर 12345 लिखा हुआ है आपने सिर्फ 1 लिखना है बुलि ठीक है उसके आगे बात करते हैं मोडियूल यह देखें वही सारा कुछ है चुक्छ मैंने आपको बता दिया है अगर आपने सेलेक्ट किया तो आप होम टैम में जा सकते हैं उसके बाद अगर आपने इसको दर्मियान में लिखना है तब आप किस पर जाएंगे अगर तो लिखना चाहते हैं तो भी ठीक है अगर आप यह जो डोट का साइन है वो डालना जाते है तो ठीक है इसके लाब अपने हैंड्योट्स पी देखा होगा यह जो साइन है यह झालना जाते है यह जो चार बटन है यह जो ऑपके सामने शोर ओर है इसको ड्यालना जाते है तो जो आप जो हो डाल सकते हैंं म्स वर्ड्य आपको यह चीज़ें भी प्रभाइट कर देता है तो इसी के साथ हम natitude में different style को choose करके change कर सकते हैं अगर तो आपने थोड़ा सा bowl design करना है तो आपके बाद यहां पर तीसरा देखें आप उसको कर सकते हैं या अगर आप चाहते हैं कि थोड़ा उससे ज्यादा हो जाए तो आप heading 2 पर कर सकते हैं और अगर सकता है तो इसको आपने अच्छता रीडाउट कर लेना है स्टुएंट रीडिंग आपने खुद करनी है बिल्कुल जो basic concept है मेरा काम है आपको समझाना और आपको बता देना उसके लावत देखें editing ग्रूप क्या होता है editing का मतलब होता है अगर आपने अपना एक document finalize कर लिया है तो आप finalize करने के बाद आप आपको जरूरत पड़ती है कुछ नहीं कुछ उसमें add करने की तो आप अपने document को दोबारा edit भी बड़ी असानी से कर सकते हैं select करना है अपने replace करना है find करना है editing करना तो यह तो आप आपने इंसर्ट पर जाना तो इस तरह का एक home page आपको सामने open हो जाता है यहां से आप charts बना सकते है smart art कर सकते हैं shapes बगरा कर सकते हैं table अपना यहां से content में जो है वो show कर सकते हैं कहने का मकसद है सारी information आपके पास लिखी आती है बस आपको थोड़ा बहुत इसको use करने का तरीका आना चाहिए तो अगर आपके paper में यहां से कुछ भी आता है और आपको नहीं समझाए तो आपकर arrow को यहां पर सिर्फ क्लिक करेंगे तो automatically आपको पास एक information आजएगी आप आप वही information उठागे अपने paper में लिखते हैं तो आपको number मिल जाएंगे तो यह भी आपने एक दमा खुद से readout कर लेना ठीक है उसके आप आगे बात करते है ms word page group की तो page group में के होता है एक cover page होता है और एक page break होता है अब बात करते है cover page का मतलब के होता है cover page का मतलब यह हो अब यहां तक आपके पास एक module है अब यहां तक आपके पार नीचे जो है यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर आप जो है अपना cover कर सकते थे लेकिन आपने cover क्यों नहीं किया आप यहां पर आपने page को break किया और आप next page पे चले गई है तो यह आपके पास example है ठीक है आगे इसको explain भी किया हुआ है इसको आप एक दवा खुद से readout लाजमी कर ले इसके आगे 198 बात करें तो table group table का मतलब क्या होता है कि अगर आप table को अपनी information को table की form में लिखना चाते हैं तो आप table group जो है वो create करते हैं tables को create करेंगे और tables को create करने के बाद आप जो है अपना data उसके अदर easily find out कर सकते हैं या उसके अदर editing कर सकते हैं write कर सकते हैं कैसे आप table जो blank page उसके बनता जाएगा और अगर आप फुट से page में आना जाते हैं तो आप यहां पर देखें ड्रो टेबल लिकवर ड्रो टेवल पर आप क्लिक करेंगे rows और column को देंगे 2x2 का बनाना है 3x3 का 10x10 का बनाना है तो आप देंगे और enter press करेंगे तो automatically आपके सामने एक table 10x show हो जाएगा तो यह इस तरह से काम करता है चलते है second last module के तरह तो यहां पर देखें अब आपके पास आगया illustration group इसका मतलब क्योंता है यह फाइल में जाके आप यह वही बात है जो कि हमने आपको पहले भी बता दिया अगर आप shapes बनाना जाते है smart art करना जाते है चार्ट व सेमर्ट करेट किया हुआ था तो यह तमाम तरह जिए जिनको आप जाके इसके मेंसे आप कर सकते है smart art को है कि कहते हैं जो आप जो है पना एक चार्ट वगरा बना रहे हैं यह graph बना रहे हैं तो भी आपका इसे अज़ा कि पर चार्ट मॉडियूम्रा फिलु के बात करें MS word media इस मौडियूल को आपने जरा साभी स्किप नहीं करना अगर आप स्किप करेंगे तो आपका बहुत बड़ा नुक्सान होगा तकरीबर यहां से आपका पेपर जो है वो 5-10% आपका आता होता है MS Word, MS Excel और MS PowerPoint से हर चीज़ को अच्छी तरह सीखें यहां पर तो यह तमाम तर इसने जो पॉइंट्स बताए हुएं इसको आप पढ़ ली जाएगा हाइपर लिंक मैंने आपको बता दिया यह आप इसके लिंक अपना एड़ कर सकते हैं जिस तरह वेब पेजिस होते हैं यह आपने सम्टराइम किया होता है अपने हैंडया समय दिया यह ओटा है जब आप उस फलाँ विबसाइट पहुंच आठे आ हिया है जो आप उस फलाँ वेब आपण जाती है तो यह हैपर लिंक होता है जो आपको वेबसारी में यह इसके लावा आप इसे क्रियाइट के सरह करते हैं यहाप इसने नीचे तीन स्टफ दी हुए है कि हाउ टो यूज बुफ मैक तो इसको आप पूछ सकता है तो इसको आपने एक दूबा खुछ से रिराउट कर लेना है तो यहाँ तक आपकी वीडियो थी आपको समझ आ चुको आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा वो लाजमी जाके सुने और वह लाजमी जाके जो है वो देखे में इसके लब आई एसल 2001 की फाइनल टम का प्रिपेशन में ने आपको दे दिया वह भी आप जाके लाजमी जो है ना वीडियो को विजिट करें सुने और अच्छी